ये विश्व बंदूत्व के संदेश का दीन है ये वन्नेस अभिहुमनेस का दीन है जो हमें जोडे, साथ लाएं वही तो योग है जो दूरियों को खत्म करे, वही तो योग है कोरोना के इस संकट के दोरां, दुनिया भर के लोगों का माई लाइप, माई योगा, वीडियो ब्लागिंग कम्पूटिशन में हिस्सा लेना इस बात को दिखाता है, कि योग के प्रती उच्छा कितना बढ़ रहा है, कितना व्यापक है साथियों, इस साल, अंतर राष्ट्रिय योग दिवस की थीम योगा एट होम, एंड योगा विड फैमिली, ये तैप हुई है आज हम सब सामोही कारकमों से दूर रहकर, गर में ही अपने परिवार के साथ मिलकर योग कर रहे हैं बच्चे हो, बड़े हो, युवा हो, परिवार के बुजुर हो, सभी जब एक साथ योग के माद्यम से जुड़ते हैं तो पूरे घर में एक उर्जा का संचार होता है और इसलिए इस बार का योग दिवस अगर मैं दूसरे सब्दों में कहूँ तो ये भावात्मग योग का भी दिन है हमारी फैमिली बॉंडिंग को भी बढ़ाने का दिन है साथियों, कोरोना पैंडेमिक के कारण आज दुनिया योग की जरूरत को पहले से भी अधिक गंबीरता से महसूस कर रही है अगर हमारी इमिनिटी स्टॉंग हो तो हमें इस बिमारी को हराने में बहुत मदद मिलती है इमिनिटी को बढ़ाने के लिए योग की अनेक बीद विद्या है अनेक प्रकार के आशन है वो आशन ऐसे हैं जो हमारे शरीर की स्ट्रेंद को बढ़ाते हैं हमारे मेटाबोलिजम उसको शक्तिशाली करते हैं लेकिन कोवीड-19 वाइरस खासतोर पर हमारे स्वसंतंत्र यानि की रेस्पिरेटरी सिस्टिम पर अटेक करता है हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टिम को स्ट्रॉंग करने में जिससे सबसे ज़्यादा मदद मिलती है वो है प्राणायम प्राणायम याने एक प्रकार से ब्रिथिंग एक्सेसाइज है सामान्य तोर पर अनुलोम बिलोम प्राणायम यह एक प्रकार से पॉपिलर भी हैं आप भी जानते हैं और लोग भी जानते हैं करके भी जिखाते हैं यह प्रभावी भी है लेकिन प्रानायम के अनेक प्रकार है इसमें अगर आप प्रानायम को जानने वालों से मिलोगे दो बताएंगे शितली हैं, कपालभाती हैं, ब्रामरी है, भस्त्रिका है बहुत हैं, अन्गिनद हैं, अब तो नहींने जुड़ते भी चले जा रहे हैं यो कि ये सभी विधाएं, ये तक्नीक, हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टीम और इम्यून सिस्टीम दोनों को मजबुत करने में बहुत मदद करती हैं इसलिए आप से मेरा विशे साग्रा है आप आसन करते हो, एक्सेसाइज करते हो, जो भी करते हो जुरू करें लेकिन आप प्रानायम को अपने डेली अभ्यास में जरूर शामिल करें और अनुलोम विलोम के साथ ही अने जो प्रानायम की टक्नीक्स हैं उसे भी सीखे उसको सिद्ध कीजिए योग की इन पध्धत्यों का लाब बड़ी संख्या में आज पूरी दुनिया में ये कोरोना वायरस से ग्रसी जो लोग हैं वो पेशंट उसका लाब ले भी रहें योग की ताकत से उने इस बिमारी को हराने में मदद मिल रही है साथियों योग से हमें वो आत्मविश्वास और मणोबल भी मिलता है जिससे हम संकटों से जूच सकें और जीत सकें योग से हमें शांती मिलती हैं मानसिक शांती मिलती हैं सइयम और सहन सक्ती भी मिलती है स्वामी विवेकान जी कहां करते थे एक आदर्श वक्ति वो है जो नितांत निर्जन में भी क्रियाशिल रहता है और अध्यतिक गतिसिल में भी संपून शांती का अनुहों करता है किसी भी व्यक्ति के लिए एक बहुत बड़ी ख्षमता होती है जब बहुत जादा विपरित परिस्थिती हो तब भी एक्टिव रहना ठक कर हार न मानना बैलेंस रहना ये सारी चीजें योग के माध्यम से हमारे जीवन में स्थान प्राप्त करती हैं हमारे जीवन को बदल देती हैं ताकत देती हैं और इसलिए आपने भी देखा होगा मैसूस किया होगा योग का साधक कभी संकट में धैर्य नहीं खोता है योग का अर्थी है समत्वम योग उच्चते अर्थात अनुकुलता प्रतिकुलता सफलता विफलता सूक संकट हर प्रसिति में समान रहने अडिग रहने का नाम उसी तो योग कहते हैं दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा और आपका इस बारे में क्या विचार है ये हमें नीचे दिये कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं साथी इस वीडियो को लाइक करें जिससे हमें और वीडियो बनाने के लिए मोटिवेशन मिलेगा झाल